दोस्तों आलमें आपको घ्तामदी बॉक्स प्लेट इस कट की कटिंग अनिस्टीचिंग कैसे करते हैं यह मैंने इसकट के लिए कपड़ा दिया है और यह इसका लाइन दिया है तो लाइनिंग को हम एए लाइन में कट करेंगे और जो हमारा इसकट का कपड़ा है यह स्टेट कट में प्लेट डालेंगे यह 3 मीटर क्लोथ है लंबा ही में और इसकी चोड़ा यह है वह है 43 इंच और हमारा हाइट जो लेनी का वह भी 43 इंच है तो हम इसमें 1.5 इंच नीचे फोल्ड कर देंगे जैसे आपकी हाइट कम है यह जादा है तो आप उस हिसाब से इसमें कट कर सकते हैं तो हम इसमें 1.5 इंच नीचे फोल्ड कर देंगे तो यह 41.5 इंच रहेगी और इसमें 1.5 इंच का साइड में से कपड़ा कट कर लिए है तो हम यह आप इसकी बेल्ट अटेश करेंगे तो वह बेल्ट इस तरह से आएगी 1.5 इंच के लेंगे हम जैसे हमको इसको प्लेट डालगे है जैसे इसको बॉक्स प्लेट डालगे है तो हम इस तरह से इसको फोल्ड करेंगे तो वन इंच इस साइड लेंगे और वन इंच हम दूसरी साइड में इस तरह से बॉक्स जो हम इसका लाइणिंग कट करेंगे है वो हम ए लाइण में कट करेंगे है यह लाइणिंग को डबर फोल्ड कर लिया रूपी सागर कीचे लिया तो इसके जो लंबा ही है 42 इंच ती आगर लाइणिंगे से 1 इंच कम लिया है जैसे लाइणि कमर है 42 इंच जैसे के 11 इंच आएगा 4 फोल्डिंगे अब इसकों 1 इंच आ ले रहा है 12 इंच ले रहा है को इसको इलाइण मु करना तो इंच ले रहा है और यहां से इस तरह से नीच तक में सांगरा है इंच लाइणिंगे लाइणिंगे इंच ले रहा है किस नीच भी जैसे को इसको इसको इरह मों कटकर लिया और जो हम इसको पहला वन साइट सब इस्टेश्टिशिंग लिए करने के बाद फिर हम इसमें जो मारा क्लावत है लेंगेगा उसके में प्लेट डालेंगे जिसे हमने एक लाइन में लाइने कट कर लिया है अब यह दो पीसे हैं अब हमने एक साइड में इसको इस्टिचिंग करेंगे जैसे हमने वन साइड इस्टिचिंग डाल देया है अब इससे पर अब जो नीचे डाउन में हम इसको फोल्ड कर लेते हैं उसके बाद प्लेट डालेंगे हमने वन इंच फोल्ड किया है करेंगे लाइनिंग तैयार कर लिया है यह नीचे फोल्ड करती है और साइड में स्टिचिंग डाल दी है बन साइड में अभी इसी तरह जो हमारा लहंगी का कपड़ा है उसको भी फोल्ड करते हैं यहां पर हम प्लेट डालेंगे जह नीफा की तरह आएगा और इधन नीचे आएगा हम अभी यहां पर फोल्ड करेंगे तो हमने यह उल्टा रखेंगे इस तरह से उल्टा रखने कवा जैसे हमने एश्टा लिया का इसमें 1.5 इंच हम इस तरह से इसको फोल्ड करेंगे हाफ इंच हमने इससे फोल्ड किया है और 1 इंच हमने इस तरह से कर देंगे है नीचे फोल्ड कर देंगे है अब यह से महारा नेफ आया है नेफ आक साइड में हम प्लेट डालेंगे किो हम यहां से सब्सक्राइब करेंगे उपनाई नीचे फेकर नाइनिंग के साथ हिश्टफ कर्दय यहां पर लिदेउश nowhere अब यह भ्कर तरह से बोक्स सकीर्द अब अब आपनी इस तरह इस तरह से फॉल्ट करेंगे वन इंच इस तरह से बॉक्स आएगा है कि आप सेम आप में बॉक्स बनाया तो इस इस तरह अखाएंगे और इसको इस तरह से इसके साथ में अटेश कर देंगे प्लेट आलेंगे, यह साइड में प्लेट आलेंगे प्लेट आलेंगे, यह साइड में जीप लगाने, यह साइड में जीप लगाने पाल आम देफा तैयर करेंगे यह साइड में इसमें कपड़ा बनिन चोड़ दिया है तो इस कपड़ेगो पहला फोल्ड करेंगे, हाफ इंच इस तरह से इसको ब्लाइनिंग के साथ कर रहे हैं इसमें नाइन इंच के सपस यह में फोल्ड कर लिया है, यह दूसरा साइड है इसमें भी हम इसी तरह फोल्ड करेंगे जसमें फोल्ड कर लिया है, अब इस जिप लिया है, और इसको नीचे रखा इस तरह से अब यहां फे श्टेचिंग डालेंगे किना रेका यह दूसरा है तर में स्कुष इसरे स्कूल से गोल्ड को नीच वात परसे प्याइब आए है है टेजिए को ओिस प्राश बादें लो गार झाएnd लो बुस्ला दूने में अब इसको भी हम इस तरह से इसके उपर कवर कटते हुए इस तरह से रखेंगे जैसे हम रे प्लेट डाल दिया है इसको थोड़ा सा रिमूब करेंगे जिससे हम जिप लगानेक वाद इसके उपर कट देंगे तो जो इस टीचिंग आएगे वो कवर हो जाएगे अब जो दूसरा हिसा हम इस जिप को इस तरह से कवर कर देंगे अब इस तरह से टर लेंगे जिप डाल दिया है जो हमारा इस बोक्स प्लेट आएगा वो इस तरह से कवर हो जाएगा अब इस साइड जो हमारा उपन है यहां पर स्टीचिंग डालते हैं तो इस तरह से इसको पलट भीगे जैसे लाइनिंग की साथ में इसको मैं एक साथे स्टीचिंग कर रहे हैं तो जो हमने जिप डाला है यहां से हमें स्टार्ट करेंगे करेंगे जैसे हमें इस साइड में स्टीचिंग डाल दिया है जिप के साइड में अब यहां पर हम बेल्ट लाएंगे तो इसका बेल्ट है 40 साइज है तो हमने यह 4 इंच का कपडा कट कर लिया 40 साइज में अभी हम 2 इंच का वोक्रम कट करेंगे हम इसको हम इसको हम बुक्रम को इस तरह से वन साइड में इस तरह से फोल्ड कर देंगे और वन साइड में हम इसमें श्टीचिंग करेंगे लाएंगे कर दो हम इसमें वन साइड बुक्रम के साथ अटेच कर लिए अब यह साइड का है तो यहां में इस तरह से हाफ इंच फोल्ड करेंगे इस तरह से इस तरह से हाफ फोल्ड करेंगे हाफ इंच अब इस तरह से कवर कर देंगे इसके उपर एक इस्टीचिंग कर देंगे कर दो कर दो कर दो है करें CAL जास्ट हमने पट्टि तयार कर लिये नम्हे Wow कि और यह हमारा लेट तैयार है हम इसको इसको इस्तर अंदरdocस लगाएंगे तो हम इसको इसको इस्तर से उलटा करığımız कीयों किनारी जाता है इसकी लिए करेक्ट नहीं है तो हम इसको उल्टी तरफ से लगाएंगे जैसे हम यह साइट से यह हमने उल्टा रखा है और यह पट्टी हमने सीधा रखा है तो यहां से हम स्टेचिंग डालना सुन करेंगे जैसे हमने बन साइट लगा लिया अभी इसने यहां पर से लाई डाल कर लिया तो यह ऊपर की तरफ इस तरह से आएगा अभी हमको यहां पर स्टेचिंग डालना है अभी जो हमारा व्य बॉक्स प्लेट है उसको इस तरह से कर दो देन्थ देने देन जे देन्ट जुट देटी मेंट कि अधि डिए नियुप लगा दिया तो लगनिकों और इस तरह से यह एगा यह आप चाहे तो इसमें लाश्टी आउ सकते हैं जाई नारा डागो सकते हैं और इन्साइड मेरा बॉक्स प्लेट है और नीचे इस तरह से आएगा आप चाहे तो यहां पर भी बॉर्डर लागा सकते हैं दोस्तों मुझे उम्मीद है कि हमारा वीडियो आपको पसंद आया होगा वीडियो को सेर करें लाइक करें चैनल सबस्क्राइब करें थेंक्यू